रामा उपजे जदपि पुलस्त कुल पावन अमल अनूप। तदपि महीसुर शाप बस भय सकल अघ रूप। लखन श्री रामचंद्र की जय। यद्यपि वे पुलस्त ऋषि के पवित्र निर्मल और अनुपम कुल में उत्पन्न हुए, तथापि ब्राह्मणों के शाप के कारण वे सब पाप रूप हुए। कीन विविध तप तीनहु भाई, परम उग्र नहीं बरन सुजाई। गयो निकट तप देखि विधाता, मांगहु वर प्रसन्न मय ताता। तीनों भाइयों ने अनेकों प्रकार की बड़ी ही कठिन तपस्या की, जिसका वर्णन नहीं हो सकता। उनका उग्र तप देखकर ब्रह्मा जी और उनके पास गए और बोले, हे तात, मैं प्रसन्न हूँ, वर मांगो। कर बिनती पद गहे दस सीसा, बोलो बचन सुनहो जगदीसा। हम काहू के मरहि न मारे, बानर मनुज जाति दुई बारे। रावण ने विनय करके और चरण पकड़कर कहा, हे जगदीश्वर सुनिए, बानर और मनुष्य इन दो जातियों को छोड़कर हम और किसी के मारे न मरें। एवमस्तु तम बड़ तप कीन्हा, मैं ब्रह्मा मिलितहि बर दीन्हा। पुनि प्रभु काम करन पह गए तहि बिलोक मय विस्मय भयो। शिव जी कहते हैं, मैंने और ब्रह्मा ने मिलकर उसे वर दिया है कि ऐसा ही हो। तुमने बड़ा तप किया है। फिर ब्रह्मा जी कुंभकर्ण के पास गए। उसे देखकर मन में बड़ा भारी आश्चर्य हुआ। जो यही खल नित करब अहारू, होइहि सब उजारि संसारू। सारद प्रेरि तासु मति फेरी, मागेसि नींद मास षट केरी। जो यह दुष्ट नित्य आहार करेगा तो संसार उजड़ जाएगा। ऐसा विचार कर ब्रह्माजीने सरस्वतीको प्रेरणा दे करके बुद्धि फेर दी। उसने छह माह की नींद मांगी। गए बिभीषन पास पुनि कहो पुत्र बर मांग। तेहु मांग्यो भगवंत पद कमल अमल अनुराग। लखन श्री रामचंद्र की जय। फिर ब्रह्माजी विभीषण के पास गए और बोले, हे पुत्र वर मांगो। उसने भगवान के चरणकमलोंमें निर्मल निष्काम अनन्य प्रेम मांगा। तिन्हि देइ बर ब्रह्म सिधाए, हरषित ते अपने गृह आए। मय तनुजा मंदोदरि नामा, परम सुंदरी नारि ललामा।
उनको वर देकर ब्रह्मा जी चले गए और वे तीनों भाई हर्षित होकर अपने घर लौट आए। मय दानव की मंदोदरी नाम की कन्या परम सुंदरी और स्त्रियों में शिरोमणि थी। सोई मैं दीन राम नहीं आनी, होई जातु धान पति जानी। हर्षित भयो नारी भल पाई, पुनि दो बंधु ब्याह सिजाई। मैंने उसे लाकर रावण को दिया। उसने जान लिया कि यह राक्षसों का राजा होगा। अच्छी स्त्री पाकर रावण प्रसन्न हुआ और फिर उसने जाकर दोनों भाइयों का विवाह कर दिया। गिरि त्रिकूट एक सैंध मझारी, विधि निर्मत दुर्गम अति भारी। सोई मय दानव बहुर संवारा, कनक रचित मणि भवन अपारा। समुद्र के बीच में त्रिकूट नामक पर्वत पर ब्रह्मा का बनाया हुआ एक बड़ा भारी किला था। महान मायावी और निपुण कारीगर मय दानव ने उसको फिर से सजा दिया। उसमें मणियों के जड़े हुए सोने के अगणित महल थे। भोगावती जसि यहि कुल बासा, अमरावती जसि शक्र निवासा। तिन ते अधिक रम्य अति बंका, जग विख्यात नाम तहि लंका। जैसी नागकुल के रहने की भोगावती पुरी है और इंद्र के रहने की अमरावती पुरी है, उनसे भी अधिक सुंदर और बांका वह दुर्ग था। जगत में उसका नाम लंका प्रसिद्ध हुआ। खाई सिंधु गभीर अति, चारहु दिस फिर आओ। कनक कूट मन खचित दृढ़, बरनी न जाए बनाओ। लखन श्री रामचंद्र की जय। उसे चारों ओर से समुद्र की अत्यंत गहरी खाई घेरे हुए है। उसके मणियों से जड़ा हुआ सोने का मज़बूत परकोटा है, जिसकी कारीगरी का वर्णन नहीं किया जा सकता। हरि प्रेरित जहि कलप जोई, जातु धान पति हो। सूर प्रतापी अतुल बल, दल समेत बस सोय। लखन श्री रामचंद्र की जय। भगवान की प्रेरणा से जिस कल्प में जो राक्षसों का राजा होता है, वही सूर प्रतापी अतुलित बलवान अपनी सेना सहित उस पुरी में बसता है। रहे तहान से चर भट भारे, ते सब सुरन समर संघारे। अब तह रहि शक्र के प्रेरे, रक्षक कूट जक्ष पति केरे।
वहाँ बड़े बड़े योद्धा राक्षस रहते थे। <clears throat> देवताओं ने उन सबको युद्ध में मार डाला। अब इंद्र की प्रेरणा से वहाँ कुबेर के एक करोड़ राक्षस यक्ष लोग रहते हैं। दस मुख कतहु खबर अस पाई, सैन साज गढ़ घेरस जाई। देख बिकट भट बड़ कटकाई, जक्ष जीव ले गए पराई। रावण को कहीं ऐसी खबर मिली तब उसने सेना सजाकर किले को घेरा। उस बड़े विकट योद्धा और उसकी बड़ी सेना को देखकर यक्ष अपने प्राण लेकर भाग गए। फिर सब नगर दशानन देखा, गया सूच सुख भयो विशिखा। सुंदर सहज अगम अनुमानी, कीन तहाँ रावण रजधानी। तब रावण ने घूम फिर कर सारा नगर देखा। उसकी स्थान संबंधी चिंता मिट गई और उसे बहुत ही सुख हुआ। उस पुरी को स्वाभाविक ही सुंदर और बाहर वालों के लिए दुर्गम अनुमान करके रावण ने वहाँ अपनी राजधानी कायम की। जही जस जोग बाँट ग्रह दीन, सुखी सकल रजनी चर कीन। एक बार कुबेर पर धावा, पुष्पक जान जीत ले आवा। योग्यता के अनुसार घरों को बांटकर रावण ने सब राक्षसों को सुखी किया। एक बार वह कुबेर पर चढ़ दौड़ा और उससे पुष्पक विमान को जीत कर ले आया। कौ तो कहीं कैलाश पुनि लीन से जाय उठाए। मनहु तौल निज बाहुबल चला बहुत सुख पाए। लखन श्री रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय, गोसाई तुलसीदास की जय, बोल भाई सब संतन की जय।